देश में जब पूर्णबंदी लगाई गई तो लगा जल्द स्वास्थ्य मुसीबत से पार पा लिया जाएगा, लेकिन जब स्थिति खराब होने लगी तो पूर्णबंदी की मियाद बढ़ती चली गई, जिसके चलते कई काम ठप हो गए। मगर अब जब देश अनलॉक मोड में आ गया है तो सरकार ने रुके हुए कामों को तेजी देने की बात की, जिसमें CBSE के एग्जाम्स भी शामिल हैं। मगर अब Supreme Court ने CBSE की बची हुई परीक्षा को लेकर अहम टिप्पणी की है। क्या कहा है Supreme Court ने, इस रिपोर्ट में देखिए। जब से केंद्र सरकार ने CBSE बोर्ड की बची हुई परीक्षाओं के लिए नई तारीख का ऐलान किया, उस वक्त से ही एग्जाम को लेकर मुखालफत का दौर जारी है। दरअसल देश में स्वास्थ्य हालात दिन ब दिन खराब होते जा रहे हैं। परीक्षाएं एक जुलाई से पंद्रह जुलाई के बीच कराए जाने का फैसला लिया गया, मगर स्वास्थ्य विशेषज्ञों का कहना है जुलाई में मौजूदा स्वास्थ्य समस्या अपने चरम पर होगी, जिसके मद्देनजर अभिभावकों ने देश के सर्वोच्च न्यायालय का रुख किया। आज कोर्ट ने इस पर सुनवाई की। Supreme Court ने केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से बची हुई बोर्ड परीक्षाओं को रद्द करने के मामले में विचार करने को कहा है। इसके साथ ही कोर्ट ने कहा कि बोर्ड स्टूडेंट्स को आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर मार्क्स देने के बारे में सोचे। तीन जजों की बेंच ने CBSE को अगले मंगलवार तक जवाब देने को कहा है। CBSE ने भी कहा कि वो स्थिति को देखते हुए अपने दिशा निर्देश बताएगा। इस मामले की सुनवाई अब तेईस जून को होगी। कोर्ट CBSE स्टूडेंट के एक अभिभावक अमित बाथला की याचिका पर सुनवाई कर रही थी। याचिका में वर्तमान स्थिति को देखते हुए CBSE बोर्ड परीक्षाएं रद्द करने की मांग की गई थी। आपको बता दें, CBSE फिलहाल बारहवीं के उनतीस मुख्य विषयों की ही परीक्षा ले रहा है। वहीं नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में हुए हंगामे की वजह से रद्द हुई दसवीं की परीक्षाएं होंगी। CBSE की परीक्षाएं देश भर में पंद्रह हजार परीक्षा केंद्रों में आयोजित होनी है। याचिका में ये भी कहा गया कि CBSE की परीक्षाएं जुलाई में होनी है और एम्स के आंकड़ों के अनुसार स्वास्थ्य समस्या उस समय पीक पर होगी। इसलिए याचिकाकर्ताओं ने प्रार्थना की है कि जुलाई में होने वाली CBSE की बची हुई परीक्षाओं को रद्द कर दिया जाए और इंटरनल असेसमेंट के आधार पर स्टूडेंट्स का रिजल्ट घोषित किया जाए। वहीं आईसीएसई ने बोर्ड परीक्षार्थियों से पूछा है कि वो दो जुलाई से शुरू होने वाली बोर्ड परीक्षा में शामिल होंगे या प्री बोर्ड अथवा इंटरनल असेसमेंट के आधार पर प्रमोशन चाहते हैं। उन्हें अपना विकल्प निर्धारित प्रोफार्मा में भरकर 18 जून तक स्कूल को भेजना है। ऐसे में अब CBSE क्या फैसला लेता है, इस पर सभी की नजरें टिकी हैं। DB Live की रिपोर्ट।